Hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Sailor. और आज का वीडियो है, इसमें मैं आपके साथ एक बहुत ज़रूरी एक अच्छी स्ट्रेटजी शेयर करने वाला हूं। तो देखिए, मार्केट में कोई होली ग्रेल नहीं होता है कि एक चीज़ आपने जान ली और बस अब आपको यहाँ से प्रॉफिट ही होगा। लेकिन आज का जो वीडियो है इसको अगर आप डीपली ऑब्जर्व करोगे तो इसमें आज मैं आपको कुछ ऐसा बताने वाला हूँ कि अगर आपने उसी चीज़ को एक्सेल कर लिया, उसी चीज़ को मास्टर कर लिया, तो आपको और कुछ सीखने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ वही इतना ही जानना मार्केट में काफ़ी है जो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वही चीज़ आप देखिए, आप सौ चीज़ों में मत घुसिए। अगर वो एक चीज़ को आपने मास्टर कर लिया तो आपको कुछ भी और जानने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ। तो क्या ये स्ट्रेटजी है, कैसे आपको ट्रेड करना है और क्या वो जीस्ट है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। चलिए अब बिना टाइम वेस्ट किए मैं सीधा आपको स्क्रीन के ऊपर लेकर चलता हूँ और वहाँ पर बताता हूँ कि कैसे आपको स्ट्रेटजी को ट्रेड करना है। तो चलिए स्क्रीन के ऊपर चलते हैं। तो देखिए, ये मैं आपको स्क्रीन के ऊपर ले आया हूँ। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये स्ट्रेटजी क्या है। बहुत ही सिंपल स्ट्रेटजी है और इसके थ्रू मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि कैसे आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हो। आपकी अपनी कोई स्ट्रेटजी है उसमें भी आप सेम चीज़ अप्लाई कर सकते हो, लेकिन ये एक स्ट्रेटजी है जो मैं आपको बता रहा हूँ कि इसमें आप कीजिए, जहाँ पर आपको इस इन चीज़ों से डरने की ज़रूरत नहीं है कि कल मार्केट अगर दस परसेंट नीचे ओपन हो गया तो मैं क्या करूँगा, या कल तेज़ी से ऊपर भाग गया तो मैं क्या करूँगा। आपका पीस ऑफ माइंड है वो बिल्कुल, आपका पीस ऑफ माइंड और आपकी कैपिटल दोनों बिल्कुल सेफ हैं, तो उनसे आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। तो ये एक स्ट्रेटजी है जो मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत ही सिंपल स्ट्रेटजी है और बहुत ही इफेक्टिव ये स्ट्रेटजी है। मैं आमतौर पर इसको काफ़ी अंडररेटेड स्ट्रेटजी बोलता हूँ। तो देखिए, करना क्या आपको, मार्केट अभी कहाँ पे ट्रेड कर रहा है, जो स्पॉट है निफ्टी का वो चौबीस हज़ार तीन सौ पचास के आसपास ट्रेड कर रहा है, ट्वेंटी फोर थ्री फिफ्टी के आसपास जो स्पॉट है वो ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पर बेसिकली जस्ट आप एक bull call spread को लेट से ट्रेड कीजिए। जो फ्यूचर्स है वो चौबीस चार सौ के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो लेट से आपने ट्वेंटी फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड जो कि एट द मनी का लेवल है, उसी का एक कॉल ऑप्शन यहाँ पे आपने बाई कर लिया, एक लॉट। ये मैंने बाई किया है टू सेवेंटी वन रुपीज़ में। इसको बाई करने के लिए मैंने मार्केट को टू सेवेंटी वन रुपीज़ दिए हैं। अब यहाँ से वन हंड्रेड पॉइंट ऊपर आ गया मैं, ज़्यादा ऊपर आप मत आइए, सिर्फ सौ पॉइंट ही आप ऊपर आइए, ठीक है। क्यों ऐसा है वो मैं आपको बता देता हूँ। चीज़ों को देखिए, आपको इनिशियली बहुत बड़े प्रॉफिट की ज़रूरत नहीं है, आप चीज़ों को परसेंटेज वाइज देखना स्टार्ट कीजिए। तो बहुत ऊपर आपको नहीं आना है, क्योंकि ज़्यादा ऊपर आओगे तो बिल्कुल आपका प्रॉफिट तो बढ़ेगा लेकिन आपका रिस्क भी बढ़ जाएगा। सो यही चीज़ है जो आपको समझनी है। मैंने आपको बताया ना कि इस वीडियो को आप ऑब्जर्व कीजिए, इसमें मैं आपको जो चीज़ बता रहा हूँ अगर आपने वो कर ली तो बस वही मार्केट में आपको सीखना है और कुछ सीखने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं आना है, जस्ट सौ पॉइंट आप ऊपर आइए और ट्वेंटी फोर फाइव हंड्रेड का जो कॉल ऑप्शन है ये आप सेल कर दीजिए।
तो ये मैंने दो सौ बीस रुपये में सेल कर दिया। अब आप देखिए जो मैंने बाई किया है वो मैंने टू सेवेंटी रुपीज़ में बाई किया है और दो सौ बीस रुपये में ये मैंने सेल कर दिया है। तो यहाँ पर मैंने मार्केट को नेट सिर्फ पचास रुपये दिए हैं, मैक्सिमम लॉस अब मुझे सिर्फ पचास रुपये का हो सकता है। तो ये आप देखिए ये मेरा पे ऑफ चार्ट है, इसको बोलते हैं एक bull call spread. तो ये स्ट्रेटजी आपने कई बार नाम सुना होगा, लेकिन आपका नज़रिया बस बदलने की ज़रूरत है और फिर आपका इसको देखने का जो नज़रिया है, जो पर्सपेक्टिव है, वो जैसे आप चेंज करते हो उसके बाद आप देखिए किस तरह से आपकी जो नॉर्मली अगर आपने इसको ट्रेड किया होगा तो आपको लगा होगा कि यार नहीं, इसमें ऐसा कुछ अलग से निकल के नहीं है कि भाई उसमें मुझे मार्केट की वो जो होली ग्रेल है वो मुझे मिल गई। सो अगर आप एक स्ट्रेटजी ढूंढ रहे हो तो आपको कभी भी नहीं मिलेगी, लेकिन अगर आपने एक पर्सपेक्टिव ढूंढ लिया है, किसी भी प्रॉफिट कैसे जनरेट करना है वो चीज़ आपने जान ली है, तो वो, वो चीज़ आपको स्ट्रेटजी में नहीं मिलेगी, वो चीज़ आपको पर्सपेक्टिव में मिलेगी, वो मैं आपको बता रहा हूँ, और वही चीज़ आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेगी। सो, यहाँ पे देखिए मैंने 100 पॉइंट का गैप रखा है, टू सेवेंटी वन रुपीज़ मैंने मार्केट को पे किए इस ऑप्शन को बाई करने के लिए और टू ट्वेंटी रुपीज़ मैंने मार्केट से वापस ले लिए इस ऑप्शन को सेल करके। तो जब मैं इस ट्रेड को इनिशिएट कर रहा हूँ तो मैंने मार्केट को नेट फिफ्टी रुपीज़ दिए हैं, मतलब जो मेरा मैक्सिमम लॉस है वो थर्टीन हंड्रेड रुपीज़ का हो सकता है, उससे ज़्यादा लॉस मुझे नहीं होगा और प्रॉफिट है वो भी ऑलमोस्ट इतना ही है। तो अगर मार्केट नीचे दस परसेंट भी नीचे कल खुलता है तो भी मुझे डरने की ज़रूरत नहीं है, बारह सौ तेरह सौ रुपये से ज़्यादा का लॉस मुझे यहाँ पे नहीं होगा। अब यहाँ पे आप बोल रहे होंगे कि यार मेरा जो प्रॉफिट है वो भी कम ही है, बारह सौ रुपये का मेरा प्रॉफिट है। तो देखिए इस स्ट्रेटजी को जब, जब आप ट्रेड करने जाओगे तो आपकी मार्जिन रिक्वायरमेंट है वही दस पंद्रह हज़ार रुपये की होगी। जैसे अभी अगर मैं ऑप्स्ट्रा की बात करूं तो बारह हज़ार रुपये ये आपको बता रहा है कि आपकी मार्जिन रिक्वायरमेंट है, हो सकता है इससे थोड़ी बहुत ज़्यादा हो। तो आपका जो ये प्रॉफिट है, जो बारह सौ रुपये का प्रॉफिट है, ये ten percent of your capital deployed है। तो विद इन ए मंथ, एक मंथ के अंदर अगर आपको दस परसेंट रिटर्न मिल रहा है अपने कैपिटल पे, तो वो किसी भी स्ट्रेच ऑफ इमेजिनेशन से कम रिटर्न नहीं है। तो यही मैं आपको बोल रहा हूँ कि इनिशियली आप ये मत देखिए कि मुझे बड़ा प्रॉफिट टारगेट करना है, कि इस ट्रेड में मुझे दस हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है तो ये एक बेटर ट्रेड है, और इस ट्रेड में मुझे सिर्फ सात सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है तो ये ट्रेड है, ये अच्छा नहीं है। तो आप एब्सोल्यूट टर्म्स में उस प्रॉफिट को देख के किसी भी स्ट्रेटजी को अच्छा या बुरा मत बोलिए। हो सकता है किसी स्ट्रेटजी में आपको मैक्सिमम प्रॉफिट है वो दस हज़ार का होगा, आप एट द मनी का एक स्ट्रेडल है उसको सेल कर दीजिए, आपका मैक्सिमम प्रॉफिट तीस हज़ार रुपये का होगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है वो स्ट्रेटजी आपको ट्रेड करनी चाहिए या वो एक अच्छी स्ट्रेटजी है। मैक्सिमम प्रॉफिट आपको मिल जाएगा, मतलब कोई भी स्ट्रेटजी आप लगाइए जिसमें आपका मैक्सिमम प्रॉफिट इस तरह का होगा जो बड़ा लुक्रेटिव हो, तो वो आपको मिल जाएगा। लेकिन उसके बदले आप दे क्या रहे हो, उसके बदले आपका रिस्क है वो अनडिफाइंड है, कितना भी लॉस आपको हो सकता है। कल अगर एक दस परसेंट का लोअर सर्किट लगता है तो आप उस स्ट्रेटजी में जो लॉस होगा उसको अफोर्ड नहीं कर पाओगे। लेकिन इस स्ट्रेटजी में अगर दस परसेंट का सर्किट लगता है, आपको मैक्सिमम लॉस भी हो जाता है, तो भी आपकी सेहत पर बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मैक्सिमम लॉस मेरा बारह सौ तेरह सौ रुपये का ही है।
तो इस वजह से मैक्सिमम प्रॉफिट को देखकर आप स्ट्रेटजी का सिलेक्शन मत कीजिए, परसेंटेज वाइज आप देखिए आपने जितना पैसा लगाया है उसके ऊपर आपका रिस्क कितना है और आपका रिवॉर्ड कितना है। तो इस केस में मेरा जो रिवॉर्ड है वो 10% का है, तो 10% मुझे एक मंथ में अगर मिलता है मेरे कैपिटल पे रिटर्न तो मैं बिल्कुल खुश हूँ। उस स्ट्रेटजी को ऑब्वियसली मैं मास्टर करना चाहूँगा। तो स्ट्रेटजी वाइज कोई दिक्कत नहीं है, जो रिटर्न मुझे मिल रहा है वो बहुत हैंडसम है। लेकिन इसमें सिर्फ मुझे ये देखना है कि ये ट्रेड मान लीजिए आपने ले लिया, अब यहाँ से मार्केट ऊपर जाता है, अगर मार्केट ऊपर गया तो आपको यहाँ पर प्रॉफिट होगा, बारह सौ रुपये का आपको प्रॉफिट हो रहा है, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सो ऊपर गया उस केस में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर मार्केट नीचे जाता है तो फिर मुझे यहाँ पे लॉस होगा। अब ये जो लॉस है ये मुझे बॉदर कर रहा है, क्योंकि जितना मुझे प्रॉफिट हुआ उतना ही अगर मुझे लॉस होता है तो फिर वो कोई प्रॉफिटेबल सिचुएशन नहीं है, क्योंकि पांच बार मुझे प्रॉफिट हुआ, पांच बार लॉस हुआ, नेट मैं लॉस में रहूँगा क्योंकि मैं टैक्सेस और चार्जेस भी दे रहा हूँ। तो इस वजह से मेरा जो लॉस है, आपको क्या करना है, you just have to mitigate your loss. Market में दूसरी चीज़ ये है, एक तो मैंने पर्सपेक्टिव आपको बता दिया है कि आपका पर्सपेक्टिव है वो आपको पैसे बना के देगा, स्ट्रेटजी आपको पैसे बना के नहीं देगी। वो पर्सपेक्टिव आपके माइंडसेट से डेवलप होता है, ठीक है। दूसरी चीज़ जो है, दूसरी चीज़ ये है कि हम अपने लॉसेज को बढ़ाना चाहते हैं मार्केट में, ये हम बहुत बड़ी गलती करते हैं। देखिए, सॉरी, हम अपने प्रॉफिट्स को, मैं, मैंने उल्टा बोल दिया है, हम अपने प्रॉफिट्स को बढ़ाना चाहते हैं। प्रॉफिट पे हमारा ध्यान होता है कि कैसे ये प्रॉफिट है ये यहाँ से बढ़ जाए, ये इस पर हमारा ध्यान होता है और यही सबसे बड़ी गलती होती है। प्रॉफिट बढ़ाने की मत सोचिए, लॉस है उसको कम करने की सोचिए। जब आप रिस्क को मिटिगेट करोगे तो प्रॉफिट है वो एक बाई प्रोडक्ट है। आप अपने लॉसेज का ध्यान रखिए, प्रॉफिट है उसका ध्यान मार्केट रखेगा। तो इस केस में मेरा जो प्रॉफिट है वो बारह सौ रुपये का है, अगर मार्केट ऊपर गया तो वो मुझे हो ही जाएगा, उसमें मुझे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर मार्केट नीचे गया वहाँ पर मुझे कुछ करने की ज़रूरत है। तो मार्केट अगर नीचे जाता है तो ये जो लॉस है, मुझे बारह सौ रुपये का लॉस नहीं लेना है, मुझे इस लॉस को कम करना है, इसको मिटिगेट करना है। ये दूसरी आपकी लर्निंग होनी चाहिए इस वीडियो से। और तीसरी चीज़ मैं आपको ये बोलूँगा कि आप मार्केट में लॉसेज को इम्ब्रेस करना सीखिए। ऐसी कोई स्ट्रेटजी आपको नहीं मिलेगी जहां पर आपको लॉस हो ही ना। ये पार्ट ऑफ जॉब है, अगर आप ट्रेडिंग करते हो तो लॉस आपको होंगे, उन लॉसेज को आपको लेना सीखना होगा। तो लॉसेज हैं उनको आप इम्ब्रेस कीजिए, ऐसे मत, मत कीजिए कि अ, मुझे लॉस चाहिए ही नहीं। अगर आप ऐसी कोई स्ट्रेटजी ढूंढ रहे हैं तो ऐसी स्ट्रेटजी आपको कहीं भी नहीं मिलेगी। So do not just remove losses from your trades, just mitigate them, क्योंकि रिमूव करने जाओगे वो नहीं हो पाएंगे, तो उनको मिटिगेट करने की कोशिश कीजिए। तो यहाँ पर जो बारह सौ तेरह सौ रुपये का लॉस है ये आप किस तरह से कम कर सकते हो, तो देखिए उसका एक बहुत अच्छा एडजस्टमेंट मैं आपको बता देता हूँ। ये जो स्ट्रेटजी है इसको बोलते हैं bull call spread. एक bull call spread को आप डिप्लॉय कीजिए। अब मार्केट अगर ऊपर जाता है तो आप प्रॉफिट को एंजॉय कीजिए, प्रॉफिट को आप बुक कर लीजिए, ठीक है। लेकिन अगर मार्केट आपके अगेंस्ट जाता है तो उसका एडजस्टमेंट ये है कि आप अपने bull call spread को कन्वर्ट कर दीजिए एक बियर कॉल स्प्रेड में।
बियर कॉल स्प्रेड का मतलब क्या हो गया कि मार्केट मान लीजिए यहाँ से नीचे जाना स्टार्ट कर देता है, मार्केट तेजी से 300, 400, 500 पॉइंट नीचे खुलता है, उस केस में आपको यहाँ पे लॉस होगा। तो आपको करना क्या है, आप सिंपली बारह अगर मार्केट नीचे गया तो ट्वेंटी फोर फोर हंड्रेड का जो कॉल ऑप्शन आपने बाई किया है इसमें आपको लॉस होगा, और ट्वेंटी फोर फाइव हंड्रेड का कॉल ऑप्शन है जो आपने सेल किया है इसमें आपको प्रॉफिट होगा। तो जहां पे आपको प्रॉफिट हो रहा है इस प्रॉफिट को आप बुक कर लीजिए, ठीक है। और याद रखिए आपने पचास रुपये का ही डेबिट यहाँ पे पे किया है, तो इस प्रॉफिट को आप बुक कर लीजिए। और उसके बाद आपको क्या करना है, आप नीचे जाइए और ट्वेंटी फोर थ्री हंड्रेड का जो कॉल ऑप्शन है वो आप सेल कर दीजिए। उस केस में क्या होगा, आपने यहाँ पे जो आपको लॉस होगा उससे मतलब जो नेट आपने डेबिट पे किया है उससे ज़्यादा अब आपका क्रेडिट हो जाएगा। या तो आपका जो ट्रेड है उसमें एक छोटा सा आपको क्रेडिट मिलेगा, और अगर डेबिट भी रहता है जो अभी पचास रुपये का है या आपका दस बीस रुपये का डेबिट रह जाएगा। तो इस ट्रेड में आपका जो मैक्सिमम लॉस होगा वो 300, 400, 500 पॉइंट से ज़्यादा का आपको नहीं होगा। तो प्रॉफिट जब मुझे हो रहा है वो मुझे बारह सौ रुपये का हो रहा है, और लॉस जब मुझे हो रहा है वो तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये तक का हो रहा है। तो जो रिस्क रिवॉर्ड है वो आपके फेवर में बैठता है, वन इज टू टू से भी बेटर आपको यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड मिलेगा। सो ये एडजस्टमेंट आप कीजिए कि एक सिंपल सा आपने bull call spread लगा दिया, मार्केट आपके डायरेक्शन में गया, प्रॉफिट को बुक कीजिए, मार्केट आपके अगेंस्ट गया, कोई बात नहीं, आप अपने bull call spread को बियर कॉल स्प्रेड में कन्वर्ट कर दीजिए और फिर आप बैठे रहिए, पूरे महीने बैठे रहिए, आप ट्रेड को चेक ही मत कीजिए। लास्ट में आप देखोगे तो आपका जो जो लॉस था, क्योंकि यहाँ पे ये मेरी प्रोसेस है प्रॉफिट जनरेट करने के लिए नहीं कर रहा हूँ, लॉस मिटिगेट करने के लिए कर रहा हूँ। तो ये जो तेरह सौ रुपये का लॉस मुझे हो सकता था, इसके जगह मेरा लॉस है वो तीन सौ चार सौ रुपीज़ का ही होगा, और वो लॉस मैं ले लूँगा, मुझे वो लॉस लेने में कोई दिक्कत नहीं है। I do embrace my losses. तो लॉसेज को एम्ब्रेस करना आप सीखिए, लॉसेज वो पार्ट ऑफ जॉब है। अगर आप उनको रिमूव करने जाओगे नहीं कर पाओगे, ऐसे स्ट्रेटजी आपको नहीं मिलेंगी जहाँ पर आपको लॉस हो ही ना, ठीक है। तो वो एक मिथ है, वो आपको कहीं नहीं मिलेगा। हाँ, आप उनको मिटिगेट करना सीख लीजिए। तो अगर आपको एडजस्टमेंट आते हैं तो ये आप बहुत ब्यूटीफुली और बहुत आराम से सिंपली कर सकते हो। और अच्छी बात यह है कि इसमें आपको कोई बहुत ज़्यादा एडिशनल margin की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.